आज का chapter है हमारा Nakhun Kyu Badhte hain। पाठ का जो शीर्षक है वो हमसे प्रश्न पूछ रहा है कि नाखून क्यों बढ़ते हैं। हम सभी ने देखा है हमारे हाथों और पैरों की जो उंगलियां हैं, जो उनमें नाखून है, वो लगातार बढ़ते रहते हैं। आप उनको काटते रहते हैं और उसके कुछ ही दिन बाद वो नाखून फिर से उगाते हैं या निकल आते हैं। लेखक जो है वो प्रश्न पूछ रहा है कि ये क्यों बढ़ रहे हैं और इसी से संबंधित ये पाठ है। आपने देखा होगा कि बरसात के बाद बगीचे में घास पतवार बहुत बढ़ जाती है। बरसात समाप्त होते ही माली उसे काट छाट कर सही रूप प्रदान करता है। अगर माली घास ना काटे तो सोचिए बगीचे का क्या हो, उसमें हमारा चलना फिरना भी दूभर हो जाए, है ना ऐसा ही। तो यहाँ पर लेखक जो है पहले एक उदाहरण दे रहा है हमें। यहाँ पर पाठ के जरिए एक उदाहरण देखने को मिल रहा है कि जैसे बरसात में बरसात का पानी पाकर जो जमीन है उस पर हर तरीके की जो घास है, पतवार है, जिसे खरपतवार भी कहा जाता है, वो उग जाती है, जिनका कोई मतलब नहीं होता और वो जमीन की मिट्टी के जो पोषक तत्व है उसको जरूरत से ज्यादा खींच लेते हैं। फसलों में अगर ये उग जाते हैं तो इसलिए इनको निकाला जाता है क्योंकि ये फसलों के भी पोषक तत्व जो है ले लेते हैं। तो इस तरीके से इनको निकाल दिया जाता है, जिस तरीके से बाकी जगहों से भी माली जो है इन्हें काट कर निकाल देता है, वरना इनकी वजह से समस्याएं होती हैं, चलना फिरना भी दूभर हो जाता है। इसी तरह हमारे मन में भी अच्छे विचार तो आते ही हैं, पर उनके साथ-साथ कभी-कभी बुरे विचारों की खरपतवार उगाती है। विचार जो कि बुरे हैं वो खरपतवार के समान होते हैं और जिस तरीके से खरपतवार मिट्टी के पोषक तत्वों को ज़्यादा से ज़्यादा खींचती है और बाकी फसलें जो है उसकी वजह से निर्जीव सी रह जाती हैं या फिर वो पोषक तत्व नहीं पा पाती हैं जो उनके लिए ज़रूरी है। उसी तरीके से जो बुरे विचार हैं हमारे मन मस्तिष्क में जब आते हैं तो हमारे शरीर की जो ऊर्जा है उसे वो ख़त्म कर देते हैं और साथ ही नए और अच्छे विचारों को आने से भी रोकते हैं, जिसे काट कर हम अपने मन को शुद्ध और सुसंस्कृत बनाते हैं। इसीलिए जो नेगेटिव थॉट्स होते हैं, जिन्हें बुरे विचार कहा जाता है, उन्हें मन से हटाने के लिए कहा जाता है, जिससे कि आपका मन जो है वो शुद्ध और सुसंस्कृत रहे। इसे ही मन को संस्कारित करना कहते हैं। मन को वश में रखो, अपने कंट्रोल में रखो, आपका मन ज़्यादा जो है बहकावे में ना आए बुरे विचारों की वजह से। जब आप उसे कंट्रोल कर लेते हैं तभी आप संस्कारवान कहलाते हैं।
ये मनुष्यता का आदर्श भी है और यही मनुष्य को आदर्श होने की संज्ञा भी देता है कि मनुष्य आदर्श है। आपने अपने आसपास बहुत देखा होगा कि अरे ये इंसान तो बड़ा अच्छा है। क्यों अच्छा है? क्योंकि उसने अपने बुरे विचारों को कंट्रोल कर रखा है, हावी नहीं होने दिया है अपने ऊपर। और इसी बात को ध्यान में रखते हुए हम आगे पाठ को अब समझेंगे। पाठ का जो नाम है वो है Nakhun Kyu Badhte hain. बच्चे कभी-कभार चक्कर में डाल देने वाला प्रश्न कर बैठते हैं। लेखक जो है अपने घर के जो परिस्थिति है अभी इस वक्त की या स्थिति जो है वो बता रहा है कि जो बच्चे हैं कई बार इस तरीके के प्रश्न पूछ लेते हैं जो कि बड़ों-बड़ों को चक्कर में डाल देते हैं। चक्कर में डालने का मतलब क्या है? परेशान कर देते हैं कि मतलब अब इनका क्या उत्तर दिया जाए। कई बार पेरेंट्स जो है उनके सही उत्तर देना चाहते हैं, लेकिन वो इतनी गहरी बात होती है कि बच्चों को वो बात समझाना उन्हें उस वक्त सही नहीं लगता और टाल देना भी सही नहीं लगता। इस वजह से जो बच्चे हैं कभी-कभार चक्कर में डाल देते हैं और ऐसे ऐसे प्रश्न कर बैठते हैं। अल्पज्ञ, अल्पज्ञ मतलब जो थोड़ा सा कम जानने वाला हो, कम जानकारी वाला हो। पिता जो है वो बड़ा ही दयनीय जीव होता है। पिता जो है, पिता के रूप में एक व्यक्ति जो है बहुत ही दयनीय होता है, यानी उसे अपने बच्चों के लिए जो है वो हर एक चीज वो चाहता है करना जो वो कर सकता है। बच्चे ने क्वेश्चन पूछ लिया है, प्रश्न पूछ लिया है, अब वो उसका उत्तर देना चाहता है जितना भी वो जानता है, लेकिन वो मजबूर है। मेरी छोटी लड़की ने जब उस दिन पूछ दिया कि आदमी के नाखून क्यों पड़-, बढ़ते हैं, तो मैं कुछ सोच ही नहीं सका। बच्ची ने पूछा कि ये हमारे नाखून क्यों बढ़ते हैं, तो जो पिता है वो थोड़े असमंजस में पड़ जाते हैं और वो सोच नहीं पाते कुछ। हर तीसरे दिन नाखून बढ़ जाते हैं। बच्चे कुछ दिन तक अगर उन्हें बढ़ने दें तो माँ-बाप अक्सर उन्हें डांटा करते हैं, पर कोई नहीं जानता कि ये अभागे नाखून क्यों इस प्रकार बढ़ा करते हैं। काट दीजिए, वे चुपचाप दंड स्वीकार कर लेंगे, पर निर्लज्ज अपराधी की भांति फिर छूटते ही सेंध पर हाजिर। आखिर ये इतने बेहया क्यों हैं? जब बच्ची ने ये प्रश्न पूछा कि नाखून क्यों बढ़ते हैं, तो पिता के मन में ये सारी बातें जो है चलने लगती हैं कि ये नाखून किस तरीके से निर्लज्ज होकर यानी बेशर्मों की भांति इन्हें जब काट दिया जाता है उसके बाद भी दो तीन दिन के बाद फिर से हाजिर हो जाते हैं और ये बढ़ जाते हैं। ये इतने बेहया यानी बेशर्म क्यों हैं? किसको कहा जा रहा है? नाखून को। कुछ लाख ही वर्षों की बात है। अब बात यहाँ से शुरू होती है। इस प्रश्न का उत्तर देने की कोशिश कर रहा है लेखक कि ये नाखून क्यों बढ़ रहे हैं और नाखून के विषय से संबंधित जो लाखों वर्षों पहले की जानकारी है वो उसे देना चाह रहा है।
कुछ लाख ही वर्षों की बात है जब मनुष्य जंगली था, वन मानुष जैसा। वन मानुष, वन में रहने वाला मानुष यानी मनुष्य, उस तरीके का था मनुष्य जो कि हम सभी जानते हैं। उसे नाखून की जरूरत थी उस वक्त। नाखून की क्या जरूरत आन पड़ी? उसकी जीवन रक्षा के लिए नाखून बहुत जरूरी थे। कहने का अर्थ है कि व्यक्ति, इंसान जब वन मानुष हुआ करता था और जंगलों में जब उसका रहन सहन हुआ करता था, और हम सभी जानते हैं कि जंगल में रहने पर वन मानुष जो है उसकी जीवन शैली क्या हुआ करती थी, और उसे अपनी सुरक्षा के लिए उस वक्त पर नाखूनों की सख्त जरूरत थी जिससे कि वो अपनी सुरक्षा कर सके, और इसी वजह से नाखून जो है उसके जीवन के लिए बहुत जरूरी हुआ करते थे। उसकी जीवन रक्षा के लिए नाखून बहुत जरूरी थे। असल में वही उसके अस्त्र थे, वही उसके हथियार थे। दांत भी थे पर नाखून के बाद ही उसका स्थान था, यानी कि नाखून का स्थान जो है उनके जीवन में अपने जीवन रक्षा के लिए प्रायोरिटी पर था, यानी पहला इस्तेमाल वो नाखून का किया करते थे, पर दांत का इस्तेमाल जो है उसके बाद आता था। उन दिनों उसे जूझना पड़ता था, प्रतिद्वंदियों को पछाड़ना पड़ता था। नाखून उसके लिए आवश्यक अंग था। तो जंगलों में रहने की वजह से और जंगलों वाली जीवन शैली होने की वजह से कुछ उसमें ऐसे तत्व भी थे जब कभी हमलावर आया करते सामने तो उनको भी अपनी रक्षा के लिए उन नाखूनों की जरूरत पड़ा करती थी। फिर धीरे धीरे वह अपने अंग से बाहर की वस्तुओं का सहारा लेने लगा। अभी तक ये बताया जा रहा है कि जीवन रक्षा के लिए वन मानुष को अपने नाखूनों की सख्त जरूरत थी, लेकिन प्रगति होती गई, विकास होता गया और वन मानुष से वो किस तरीके से मनुष्य वाला जीवन जीने लग गया, एक सलीकेवान जीवन जीने लगा। उसी के साथ ही उसका अपने बचाव के लिए जो नाखूनों का इस्तेमाल करता था उसकी जगह पर अब उसने बाहर की वस्तुओं का सहारा लेना शुरू कर दिया, जैसे कि पत्थर के ढेले और पेड़ की डालें काम में लाने लगा। रामचंद्र जी की वानरी सेना के पास ऐसे ही अस्त्र थे, और यहाँ पर लेखक ये भी बता रहे हैं कि रामचंद्र जी जो है उनकी वानर सेना जो थी उनके पास भी ऐसे ही अस्त्र थे। क्या थे? पेड़ की डालें और पत्थर के ढेले। उसने हड्डियों के भी हथियार बनाए। अब इंसान जो है, वनमानुष जो आगे प्रगति कर रहा है, विकास कर रहा है, उसने क्या किया, बाहरी चीजों का इस्तेमाल करना शुरू किया। पहले तो पत्थर के ढेले इस्तेमाल किए, फिर पेड़ की डालें। अब क्या कर रहा है वो, हड्डियों के हथियार बना रहा है। इन हड्डी के हथियारों में सबसे मजबूत और सबसे ऐतिहासिक था देवताओं के राजा का वज्र, जो दधीची मुनि की हड्डियों से बना था। दधीची मुनि ने अपनी हड्डियों का दान किया, जिसकी वजह से देवताओं के जो अस्त्र हैं वज्र, उसका निर्माण हुआ। मनुष्य और आगे बढ़ा, उसने धातु के हथियार बनाए। अब अभी तक हमने क्या देखा, यहाँ पर हड्डी के हथियार तैयार हो रहे थे। मनुष्य ने क्या किया, धातु के हथियार बनाने लगे, धातु का इस्तेमाल करने लगा। धातु में किसका सबसे मजबूत धातु, उसने लोहे का इस्तेमाल किया। जिनके पास लोहे के अस्त्र और शस्त्र थे वे विजयी हुए, और ऐसा होने लगा कि जिनके पास लोहे के हथियार थे वो विजयी होने लगे। कोई भी युद्ध छिड़ता तो उसमें विजयी वही होता जिसके पास लोहे के हथियार होते। देवताओं के राजा तक को मनुष्यों के राजा से इसलिए सहायता लेनी पड़ती थी कि मनुष्यों के राजा के पास लोहे के अस्त्र थे। यहाँ तक कि जो देवताओं के राजा थे उन्हें मनुष्यों के राजाओं से मदद लेनी पड़ रही थी। क्यों? क्योंकि मनुष्य के राजाओं के पास लोहे के हथियार थे जो बहुत मजबूत थे, मजबूत थे, और जिनके पास लोहे के हथियार थे वो विजयी रहते थे। और इस वजह से देवताओं के राजा तक को मनुष्य के राजाओं से मदद लेनी पड़ती थी। असुरों के पास अनेक विद्याएं थी पर लोहे के अस्त्र नहीं थे, शायद घोड़े भी नहीं थे। अब असुर जो है उनके पास तरह तरह के छल कपट और हर तरीके की विद्याएं थी, पर लोहे के अस्त्र नहीं थे उनके पास, और शायद घोड़े भी नहीं थे। आर्यों के पास ये दोनों चीजें थी। जो आर्य थे उन, उनके पास ये दोनों चीजें थी। आर्य विजयी हुए और इसी वजह से आर्य जो है किसी भी युद्ध में विजयी रहते। फिर इतिहास जो है अपनी गति से आगे बढ़ता गया, विकास होता गया और प्रगति होती गई और चीजों में और भी अपडेट्स आने लगे। और इसी को कह रहे हैं कि फिर इतिहास अपनी गति से आगे बढ़ता जा रहा था। नाग हारे, सुपर्ण हारे, यक्ष हारे, गंधर्व हारे, असुर हारे और राक्षस हारे। लोहे के अस्त्रों ने बाजी मार ली, इतिहास आगे बढ़ा। पलीते वाली बंदूकों ने, कारतूसों ने, तोपों ने, बमों ने, बम वर्षक वायुयानों ने इतिहास को किस कीचड़ भरे घाट तक घसीटा है, ये सबको मालूम है। जैसे जैसे इतिहास आगे बढ़ता गया और लोहे के जो हथियार है उनका इस्तेमाल होने लगा, तो देखा जाने लगा कि नाग हार रहे हैं, सुपर्ण हार रहे हैं, यक्ष भी हार रहे हैं और गंधर्व भी हार रहे हैं, असुर भी हार रहे हैं और राक्षस भी हार रहे हैं, क्योंकि मनुष्य के पास लोहे के हथियार हैं। और आगे इसी तरीके से जब इतिहास बढ़ता है तो उन हथियारों में बंदूक, कारतूस, तोप, बम और बम वर्षक वायुयानों ने इतिहास को ऐसे कीचड़ भरे घाट तक घसीटा है कि ये सबको मालूम है। और हम सब आज के जमाने में भी, और यहाँ तक कि हिरोशिमा और नागासाकी के जो बम ब्लास्ट हैं उन सभी के बारे में भी सब लोग जानते हैं कि किस तरीके से उन्होंने इंसानी नुकसान पहुंचाए हैं।
नख धर, नख धर यानी नाखूनों को धारण करने वाला मनुष्य एटम बम पर भरोसा करके आगे की ओर चल पड़ा है। मनुष्य इतना आगे बढ़ निकला है कि लोहे के हथियारों से आगे भी बढ़कर वो एटम बम तक पहुँच चुका है। वो मनुष्य जो नखधारी हुआ करता था, यानी वो नाखूनों को धारण करके अपनी जीवन रक्षा किया करता था, आज वो ऐसे ऐसे बम तैयार कर रहा है जो इंसानी प्रवृत्ति को खत्म करता जा रहा है, मनुष्यता को खत्म करता जा रहा है। पर उसके नाखून अब भी बढ़ रहे हैं। अब भी प्रकृति मनुष्य को उसके भीतर वाले अस्त्र से वंचित नहीं कर रही है। प्रकृति जो है ये देख रही है कि मनुष्य कहाँ तक आगे बढ़ चुका है, लेकिन प्रकृति जो है उसने उसके भीतर वाले अस्त्रों को अभी तैयार करना बंद नहीं किया है, उससे वंचित नहीं किया है। आज भी वह याद दिला देती है कि तुम्हारे नाखून को भुलाया नहीं जा सकता। तुम वही लाखों वर्ष पहले के नख दंतावलंबी जीव हो, नख धारण करने वाले, पशु के साथ एक ही सतह पर विचरने वाले और चरने वाले। कहने का अर्थ है कि अब लेखक जो है वो ये बताना चाह रहा है कि नाखून जो है किस तरीके से हमारी जीवन रक्षा में हमारी मदद करता था, लेकिन वो हमारी मनुष्यता पर उंगली नहीं उठाता था, क्योंकि नाखून जो है वो आप उसके माध्यम से अटैक तो कर सकते हो, उससे दो चीजें होती हैं, एक तो आपकी जीवन रक्षा होती है, साथ ही आप सामने वाले को सिर्फ घायल कर सकते हो, लेकिन उसकी मृत्यु नहीं होती। और जिस तरीके के लोहे के हथियार, एटम बमों का प्रयोग हो रहा है, वो हमारी मनुष्यता को भी खत्म कर रहा है। ततः किम, मैं हैरान होकर सोचता हूँ कि मनुष्य आज अपने बच्चों को नाखून ना काटने के लिए डांटता है। लेखक कहते हैं कि फिर क्या, अब मैं ये देखकर हैरान हो रहा हूँ कि मनुष्य जो है आज अपने बच्चों को नाखून नहीं काटने के लिए डांट रहा। किसी दिन कुछ थोड़े लाख वर्ष पूर्व वह अपने बच्चों को नाखून नष्ट करने पर डांटता रहा होगा। लेखक कह रहे हैं कि कुछ लाखों वर्ष पूर्व की ही बात है जब नाखून हमारी जीवन रक्षा करते थे और नाखून काटने पर जो पेरेंट्स हैं वो अपने बच्चों को डांटा करते थे क्योंकि वो उनकी जीवन रक्षा के काम आते थे, इसलिए नाखून नहीं काट सकते थे। अब मनुष्य जो है आज अपने बच्चों को नाखून ना काटने के लिए डांट रहा है, लेकिन प्रकृति है कि अब वह भी नाखून को जिलाए जा रही है और मनुष्य है कि वह अब भी उसे काटे जा रहा है। वे कमबख्त रोज बढ़ते हैं क्योंकि वे अंधे हैं, नहीं जानते कि मनुष्य को इससे कोटि कोटि गुना शक्तिशाली हथियार मिल चुका है। लेखक कह रहे हैं कि इसी नाखून के लिए पेरेंट्स लाखों वर्ष पूर्व बच्चों को डांटा करते थे कि नहीं काटना, और आज नहीं काट रहे हो तो पेरेंट्स डांट रहे हैं क्योंकि उन्हें लगता है ये पशुता की निशानी है, जबकि वो पहले के मुकाबले आज के समय में पशुता ज्यादा कर रहा है, जहाँ उसकी इंसानियत खत्म होती जा रही है।
लेखक कहते हैं कि वो अभी भी बढ़े जा रहे हैं। क्यों बढ़े जा रहे हैं? क्योंकि वे अंधे हैं। कौन? नाखून। क्योंकि वे नहीं जानते, उनको नहीं पता कि मनुष्य जो है वो इससे भी ज्यादा लाख गुना शक्तिशाली हथियारों से मिल चुका है। मुझे लगता है कि मनुष्य अब नाखून को नहीं चाहता, उसके भीतर बर्बर युग का कोई अवशेष रह जाए यह उसे असह्य है। यानी अब मनुष्य को लगता है कि उसे इस तरीके की पशुता की निशानी वाली चीजें जो है नहीं चाहिए और ये उसे असहनीय है। लेकिन ये कैसे कहूँ, नाखून काटने से क्या होता है, मनुष्य की बर्बरता घटी कहाँ है? लेखक कह रहे हैं कि नाखून काटने से मनुष्य की पशुता कम तो नहीं हुई है, बल्कि बढ़ गई है। पहले पशु के समान उसके नाखून बढ़े होते थे, लेकिन वो उसके काम आते थे और उसमें मानवता और इंसानियत बनी हुई थी। आज के टाइम में इंसान जो है अपनी पशुता को बढ़ा रहा है, मानवता को कम कर रहा है, खत्म कर रहा है। क्यों? क्योंकि वो ऐसे ऐसे हथियारों का इस्तेमाल कर रहे हैं और दिखाने के लिए नाखूनों को काट रहा है। आप अंतर समझें यहाँ पर। अंतर लेखक यही बताना चाह रहे हैं, पहले क्या था, इंसानियत जिंदा थी, इंसान जो है नाखूनों को बढ़ाकर अपनी जीवन रक्षा किया करता था सिर्फ, और इंसान, इंसानियत उनकी जिंदा थी। आज के टाइम में इंसान जो है नाखूनों को काटकर अपने आप को सभ्य दिखाना चाह रहा है, लेकिन ऐसे हथियारों का इस्तेमाल कर रहा है जो उनकी इंसानियत को अंदर से मार चुका है। नाखून काटने से होता क्या है? मनुष्य की बर्बरता घटी कहाँ है, वह तो बढ़ती ही जा रही है। मनुष्य के इतिहास में हिरोशिमा का हत्याकांड बार बार थोड़े ही हुआ है, यह तो उसका नवीन रूप है। और इसी तरीके से जो हिरोशिमा का हत्याकांड है जिसे सब जानते हैं, लेकिन आज के टाइम में वो हर पल नए रूप में सबके सामने आ रहा है। मैं मनुष्य के नाखून की ओर देखता हूँ तो कभी-कभी निराश हो जाता हूँ। ये उसकी भयंकर पाशवी वृत्ति, पाशवी वृत्ति यानी जानवर वाली प्रवृत्ति जो है वो उसके जीवंत का प्रतीक है। यानी लेखक जब जब लोगों के नाखूनों की ओर देखता है तो उसे उसके अंदर की पशुता दिखाई देने लगती है, जो भी, भी, भी अभी भी जीवंत है। मनुष्य की जो पशुता है उसको जितनी बार काट दो वह मरना नहीं जानती। और मनुष्य की जो पशुता है यानी उसके अंदर का जो जानवर है, लेखक को ऐसा लग रहा है कि वो नाखून के रूप में चाहे जितना भी काट दे, लेकिन जो उसके विचार हैं, जो उसके तौर तरीके उसने अपना लिए हैं, वो पशुता के रूप में आज भी जीवंत है, जिंदा है उनके अंदर। कुछ हजार साल पहले मनुष्य ने नाखून को सुकुमार विनोदों के लिए उपयोग में लाना शुरू किया था। वात्स्यायन के काम सूत्र से पता चलता है कि आज से 2000 वर्ष पहले का जो भारतवासी है वो नाखूनों को जम के संवारता था। अब जो लेखक है वो ये भी बता रहे हैं कि ये भी एक बहुत पुराना जो है पुरानी बात है कि लोग नाखूनों को उस वक्त पे संवारते भी थे। आज के टाइम में हम सभी जानते हैं कितना बड़े लेवल पे कितने महंगे महंगे नेल आर्ट्स होते हैं, लोग नाखूनों को अपने सजाते हैं। लेकिन पहले कुछ हजार साल पहले जब चीजें इतनी उपलब्ध नहीं थी, फिर भी लोग उन्हें सजाया करते थे। वात्स्यायन के कामसूत्र रचना से पता चलता है कि आज से 2000 वर्ष पहले भी भारतवासी जो है वो नाखूनों को जम के संवारता था, यानी सजाता था उसे। उनके काटने की कला काफी मनोरंजक बताई गई है। वो लोग भी नाखूनों को काटते थे, लेकिन बड़े ही मनोरंजक ढंग से। कैसे? त्रिकोण यानी तीन कोनों की जैसे डिजाइन करके, वर्तुलाकार करके, चंद्राकार करके, दंतुल आदि विविध आकृतियों के नाखून उन दिनों विलासी नागरिकों के ना जाने किस काम आया करते थे। उनको सिक्स्थ मोम और अलग तक आलता से यत्नपूर्ण, बड़ी मुश्किल से बहुत ही प्रयास करते हुए रगड़ कर लाल और चिकना बनाया जाता था। तो लेखक बताते हैं कि संवारने का काम जो है नाखूनों को कैसे किया जाता था। पहले उन नाखूनों पर मोम लगाई जाती थी और मोम लगाने के बाद उस पर आलता लगाया जाता है। आलता लगा, आलता जो आज के वक्त पर जिस रंग का इस्तेमाल पैरों को सजाने के लिए किया जाता है, उस वक्त पर आलता का इस्तेमाल नाखूनों पर लगाकर नाखूनों को सजाने के काम में लाया जाता था। गौड़ देश के लोग जो है उन दिनों बड़े-बड़े नखों को पसंद करते थे और दक्षिणात्य लोग छोटे नखों को, तो जो दक्षिण के लोग हैं वो छोटे नाखूनों को पसंद करते थे। अपनी अपनी रुचि है, यानी अपनी अपनी पसंद है, देश की भी और काल की भी, यानी अपनी अपनी पसंद की बात है, हर एक देश की भी और एक एक समय की भी। लेकिन समस्त अधोगामिनी वृत्तियों को और नीचे खींचने वाली वस्तुओं को भारतवर्ष ने मनुष्योचित बनाया है, यह बात चाहूं भी तो भूल नहीं सकता। लेखक कहते हैं कि जो समस्त अधोगामिनी वृत्तियां हैं और नीचे खींचने वाली जो वस्तुएं हैं वो भारतवर्ष ने मनुष्योचित बनाया है, यानी मनुष्य के लायक बनाया है, और ये बात चाहूं भी तो भूल नहीं सकता। लेखक का मानना है कि जो भारतवर्ष है उसने हर एक चीज पर इतना ज्यादा फोकस किया, इतना ज्यादा ध्यान दिया है। हर एक चीज का एक इतिहास है, काल है, समय है, और उसमें उस चीज के हर एक तरीके हैं जो ढूंढने पर हर एक इतिहास में देखने को मिलता है, और वो चाह कर भी जो है लेखक नहीं भूल सकते हैं। मानव शरीर का अध्ययन करने वाले जो प्राणी विज्ञान है, विज्ञानी है, यानी प्राणी विज्ञान जो कि मानव शरीर का अध्ययन करते हैं, उनका निश्चित मत है, ये उनका मानना है कि मानव चित्त यानी इंसान का जो मन है उसकी भांति मानव शरीर में भी बहुत सी अभ्यास जन्य सहज वृत्तियां रह गई हैं, और बहुत सारी ऐसी चीजें हैं जो उसके मन की तरह उसके शरीर में भी बहुत सारी चीजें जो है देखने को सहजता ही मिल जाती हैं। दीर्घ काल तक उनकी आवश्यकता रही है, अतएव शरीर ने अपने भीतर एक ऐसा गुण पैदा कर लिया है कि ये वृत्तियां अनायासी, अनायासी यानी ऑटोमेटिकली जो है वो शरीर के अनजान में भी अपने आप जो है वो काम करती हैं। कहने का अर्थ है जो लेखक है, प्राणी विज्ञानी है, प्राण प्राणी विज्ञानी यानी जो कि शरीर के विषय में जो जानकारी एकत्रित करते हैं, उनका मानना है कि शरीर का कुछ हिस्सा जो है वो अनायास ही जो है काम करता रहता है, जो हमें महसूस नहीं होने देता, और लेकिन वो काम जो है चलते रहते हैं, प्रक्रियाएं चलती रहती है। आप जैसे कि बाल बढ़ते हुए नहीं देख सकते, लेकिन निरंतर वो बढ़ रहे हैं। नाखून बढ़ते हुए आप नहीं देख पा रहे, लेकिन वो निरंतर बढ़ते रहते हैं। नाखून का बढ़ना उनमें से एक है, केश का बढ़ना उसमें से एक है, और दांत का दोबारा उठना तीसरा है, पलकों का गिरना भी चौथा है। और असल में सहजात वृत्तियां अनजान की स्मृतियों को ही कहते हैं। सहजात जो एकदम से स्वयं से होती रहती हैं, साथ साथ चलती रहती है, लेकिन वो हमें नहीं दिखती, जिसे लेखक ने गिनाया है। क्या? नाखून का बढ़ना, बालों का बढ़ना, दांत का निकलना, पलकों का गिरना, ये सब चीजें चलती रहती है लेकिन हमें महसूस नहीं होती हैं। अनजान की स्मृतियों को ही कहते हैं। सहजात वृत्तियां जो है अनजान की स्मृतियों को ही कहते हैं। हमारी भाषा में भी इसके उदाहरण मिलते हैं। अगर आदमी अपने शरीर की, मन की और वाक की, यानी बोलने की जो क्षमता है उसकी अनायास घटने वाली वृत्तियों के विषय में विचार करे तो उसे अपनी वास्तविक प्रवृत्ति पहचानने में बहुत सहायता मिले। पर कौन सोचता है? सोचना तो क्या, इसे इतना भी, उसे इतना भी पता नहीं चलता कि उसके भीतर नख बढ़ा लेने की जो सहजात वृत्ति है, सहजात वृत्ति जन्म के साथ जो प्रवृत्तियां होती हैं वो जन्म के साथ ही शुरू होती हैं और जीवन भर इंसान जब तक जिंदा रहता है वो चलती रहती है, उसे कहते हैं सहजात वृत्ति। वह उसके पशुत्व को का प्रमाण है। तो लेखक कहते हैं कि सोचना क्या, इस बारे में हम हमें पता तो नहीं चलता, लेकिन हमारे भीतर जो है नख यानी नाखून बढ़ा लेने की जो सहजात वृत्ति है, यानी जन्म से मिलने वाली ये जो प्रवृत्ति है, वो हमारे उसके पशुत्व का ही प्रमाण है। उन्हें काटने की जो प्रवृत्ति है वह उसकी मनुष्यता की निशानी है। अब हमारे अंदर जो सहजात वृत्ति है नाखून बढ़ने की, जो पशु की निशानी है, और इंसान उसे काट के अपनी मनुष्यता को जीवित रखना चाहता है, वह उसकी मनुष्यता की निशानी है। और यद्यपि पशुत्व के चिन्ह उसके भीतर रह गए हैं, पर वह पशुत्व को छोड़ चुका है। पशु बनकर वह आगे नहीं बढ़ सकता, उसे कोई और रास्ता खोजना चाहिए। अस्त्र बढ़ाने की प्रवृत्ति मनुष्यता की विरोधनी है। लेखक कहना चाहते हैं कि नाखून काट के इंसान अपने इंसानियत को जिंदा रखना चाहता है, मनुष्यता को जिंदा रखना चाहता है, और जो नाखून बढ़ते हैं वो हमारे पशुता की निशानी है। लेकिन मनुष्यता को बनाए रखने के लिए उस नाखून को काट कर इंसान जो है इंसानियत तो बनाए रखता है, लेकिन ये अस्त्र बढ़ाने की जो प्रवृत्ति है वो भी मनुष्यता की विरोधनी है, यानी वो मनुष्यता जो है वो उसका विरोध करती है।
मेरा मन पूछता है किस ओर, मनुष्य किस ओर बढ़ रहा है। लेखक जो है उसका मन जो है वो कई सवाल कर रहा है कि हम किस ओर बढ़ रहे हैं। कहने का अर्थ है हमारी सोच किस तरफ जा रही है। नाखून तो काट लिए इंसानियत बरकरार रखने के लिए, लेकिन इतने हथियार तैयार कर लिए और इंसानियत को खत्म करने के लिए इतनी अपनी सोच को उन्होंने आगे बढ़ा लिया है। तो ये किस तरीके और किस राह पर चल रहे हैं हम लोग, पशुता की ओर या फिर मनुष्यता की ओर, अस्त्र बढ़ाने की ओर या फिर अस्त्र को काटने की ओर। लेखक कह रहे हैं कि अब हम किस ओर बढ़ रहे हैं ये हमें नहीं पता चल रहा है, मनुष्यता की ओर बढ़ रहे हैं या फिर पशुता की ओर, अस्त्र बढ़ाने की ओर बढ़ रहे हैं या फिर अस्त्र काटने की ओर। क्या है कि नाखून काटे जा रहे हैं मनुष्यता को बरकरार रखने के लिए, लेकिन अस्त्र बढ़ाए जा रहे हैं, तो पशुता तो कहीं से भी नहीं खत्म हो रही। मेरी निर्बोध, निर्बोध, बोध का मतलब होता है समझ, निर्बोध मतलब जहां असमझ हो। बालिका ने, यानी कि मेरी निर्बोध छोटी बालिका है, इसका मतलब अभी वो बहुत समझदार नहीं है, तो मेरी निर्बोध बालिका ने मानो मुझे मनुष्य जाति से ही प्रश्न किया है, जानते हो Nakhun Kyu Badhte hai, ये हमारी पशुता के अवशेष हैं। मैं भी पूछता हूँ, जानते हो ये अस्त्र शस्त्र क्यों बढ़ रहे हैं, ये हमारी पशुता की निशानी है। लेखक कहते हैं जिस तरीके से मेरी छोटी बेटी मुझसे पूछ रही है कि नाखून क्यों बढ़ते हैं, और मैं जानता हूँ नाखून इसीलिए बढ़ रहे हैं क्योंकि हमारे अंदर अभी भी पशुता बरकरार है। उसी तरीके से मैं भी अपने आप से एक प्रश्न पूछ रहा हूँ कि हम अस्त्र क्यों बनाते जा रहे हैं, क्योंकि हमारे अंदर अभी भी पशुता बची हुई है। भारतीय भाषाओं में प्रायः ही अंग्रेजी के इंडिपेंडेंस शब्द का समानार्थक शब्द नहीं व्यवहृत है होता। 15 अगस्त को जब अंग्रेजी भाषा के पत्र इंडिपेंडेंस की घोषणा कर रहे थे, देशी भा, देशी भाषा के पत्र स्वाधीनता दिवस की चर्चा कर रहे थे। लेखक कहना चाहते हैं कि जहां अंग्रेजी का शब्द इंडिपेंडेंस बोलता है और हिंदी का शब्द जो है स्वाधीनता बोलता है। इंडिपेंडेंस का अर्थ होता है अनधीनता, यानी जो दूसरों के अधीन नहीं है, यानी कि इसका अर्थ तो वो स्वतंत्रता दे रहा है, लेकिन जो शब्द है वो अधीनता शब्द को शाम-, सामने ला रहा है, या किसी अधीनता का अभाव पर स्वाधीनता जो है वो ये दिखा रहा है। स्व, स्व पहला ही शब्द जो है वो स्व दिखा रहा है, यानी स्वयं का, जो स्वयं के अधीन हो, जो कि पॉजिटिविटी दिखा रहा है। तो ये फर्क है।
जो अंग्रेजी का शब्द इंडिपेंडेंस बताना चाह रहा है और जो हिंदी का शब्द स्वाधीनता बताना चाह रहा है। इसलिए इसी तरीके के फर्क को वो नाखूनों से संबंधित जो जानकारी इस पाठ में चल रही है उसमें समझाना चाह रहे हैं। अंग्रेजी में कहना हो तो सेल्फ डिपेंडेंस कह सकते हैं। मैं कभी-कभी सोचता हूँ कि इतने दिनों तक अंग्रेजी की अनुवर्तिता करने के बाद भी भारतवर्ष इंडिपेंडेंस को अधीनता क्यों नहीं कह सका। उसने अपनी आज़ादी के जितने भी नामकरण किए, कहने का अर्थ है आज़ादी के नाम पर जितने भी शब्दों का इस्तेमाल किया जा रहा है, जिसमें है स्वतंत्रता, स्वराज्य, स्वाधीनता, जिसमें पहला ही शब्द जो है स्व है और हिंदी के हैं और सारे ही इतने बेहतरीन अर्थ दे रहे हैं, उन सब में स्व का बंधन अवश्य रखा। क्या यह संयोग की बात है या हमारी समूची परंपरा ही अनजान में हमारी भाषा के द्वारा प्रकट होती रही है? लेखक कहने कि हमारी जो भाषा है वो अनजाने में ही इतने बेहतरीन काम कर लेती है क्या, जो अनजाने में ही सारे शब्दों में स्व शब्द आ रहा है, पहले ही अक्षर में पहला ही अक्षर जो है वो स्व आ रहा है। मुझे प्राणी विज्ञानी की बात फिर याद आती है, सहजात वृत्ति। सहजात वृत्ति जो जन्म के साथ है, अनजानी स्मृतियों का ही नाम है। स्वराज होने के बाद स्वभावता ही हमारे नेता जो है और विचारशील नागरिक सोचने लगे हैं कि इस देश को सच्चे अर्थ में सुखी कैसे बनाया जाए। शुरू से ही लेखक बात कह रहे हैं कि नाखून जो है हमारे जीवन रक्षा के लिए इस्तेमाल किए जाते थे। नाखूनों को काटकर लोगों ने पशुता को दिखाना बंद कर दिया और पशुता दिखाने का दूसरा तरीका इस्तेमाल कर लिया, अस्त्र शस्त्रों का, भयंकर अस्त्र शस्त्रों का प्रयोग करके। उसी तरीके से हमारा देश जो है आज़ाद होने के लिए इतनी मेहनत करके उसके बाद भी इंडिपेंडेंस जैसे शब्दों का इस्तेमाल कर रहा है, जो कि हमारे अपने हिंदी शब्द में जो कि स्वराज्य, स्वाधीनता और स्वतंत्रता जैसे शब्दों का इस्तेमाल हो रहा है, जो कि बहुत ही स्वाभाविक रूप से इतने पॉजिटिव वे में उन शब्दों का इस्तेमाल हो रहा है। अब लेखक कहना चाह रहे हैं कि स्वराज होने के बाद भी स्वभावतः ही हमारे नेता जो है और विचारशील नागरिक सोचने लगे कि इस देश को सच्चे अर्थ में सुखी कैसे बनाया जाए। यानी ये देश जो है आज़ाद तो है, लेकिन इंडिपेंडेंस वर्ड यूज करके अपने आप को अधीन दिखा रहा है कि दूसरों के अधीन था, वो दूसरों के अधीन था, और नाखूनों को काट के अपनी पशुता छुपाना चाह रहा है, लेकिन अस्त्र शस्त्रों का इस्तेमाल करके अपनी पशुता को दिखाए चले जा रहा है। तो देश को असल मायनों में सुखी किया कैसे जाए? हमारे देश के लोग पहली बार ये सब सोचने लगे हों, ऐसी बात नहीं है। हमारा इतिहास बहुत पुराना है। हमारे शास्त्रों में इस समस्या को नाना भावों यानी कई भावों और नाना पहलुओं यानी कई पहलुओं से, एंगल से इस पर विचार किया गया है। हम कोई नौसिखिए नहीं है। नौसिखिए मतलब जो नए नए सीखने वाले हैं, जो रातों रात अनजान जंगल में पहुंचा कर आरक्षित छोड़ दिए जाए, आरक्षित यानी कि जो जिनकी रक्षा में, जो रक्षा में ना हो। हमारी परंपरा महिमामयी है, उत्तराधिकार विपुल है, बड़े हैं, बहुत आ, बड़े स्तर पे है, संस्कार जो है हमारे बहुत उज्जवल है। हमारे अनजान में भी ये बातें हमें एक खास दिशा में सोचने की प्रेरणा देती हैं। लेखक कहना चाहता है कि हमारा जो भारत है, हमारी जो संस्कृति है, हमारी भाषा जो है, अनजाने में ही वो इतने बेहतरीन काम करती है, लेकिन लोगों को उसकी वैल्यू नहीं है। लोग इस पे विचार भी करते हैं, लेकिन फिर भी वो एक्शन में नहीं आ पा रही है। ये जरूर है, ये जरूरी है कि परिस्थितियां जो, ये जरूर बात है कि परिस्थितियां बदल गई हैं, उपकरण नए हो गए हैं और उलझनों की मात्रा भी बहुत बढ़ गई है, पर मूल समस्याएं यानी जो आ, मूल में हमारे समस्याएं थी वो बहुत अधिक अभी भी नहीं बदली हैं। भारतीय चित्त यानी जो भारत का जो मन है, भारतीयों का जो मन है, जो आज भी अनधीनता के रूप में ना सोचकर स्वाधीनता के रूप में सोचता है, वह हमारे दीर्घकालीन संस्कारों का फल है। वह स्व के बंधन को आसानी से नहीं छोड़ सकता है। अपने आप पर आप अपने आप पर अपने आप के द्वारा लगाया हुआ बंधन हमारी संस्कृति की बड़ी भारी विशेषता है। अपने आप पर अपने द्वारा लगाया गया बंधन कहने का अर्थ है कि इंडिपेंडेंस जो कि बताता है इंडिपेंडेंस जो अब दूसरों के अधीन नहीं रहा है, स्वाधीनता जो कि स्व के इस्तेमाल से बताना चाह रहा है कि हम स्वयं अपने द्वारा जो लगाए हुए बंधन है अब अपने आप को उससे आजाद कर रहे हैं। ऐसे विचारों से ही जो है हमारी संस्कृति की ये जो बड़ी भारी विशेषता दिखती है वही उसकी महानता है। मैं ऐसा तो नहीं मानता कि जो कुछ हमारा पुराना है, जो कुछ हमारा विशेष है, उससे हम चिपटे ही रहें। पुराने का मोह सब समय वांछनीय ही नहीं होता। मरे बच्चे को गोद में दबाए रहने वाली बंदरिया मनुष्य का आदर्श नहीं बन सकती। उदाहरण के रूप में लेखक बता रहे हैं कि जिस तरीके से मरे हुए बच्चे को अपने सीने से लगाए रहती है बंदरिया, वो कभी भी मनुष्य का आदर्श नहीं बन पाई है, यानी मनुष्य को एक सही राह पर दिखाने के लिए एक बेस्ट एग्जाम्पल नहीं बन पाया आज तक। परंतु मैं ऐसा भी नहीं सोच सकता कि हम नई अनुसंधित्सा के नशे में चूर होकर अपना सरबस, सरबस मतलब सर्वस्व, सर्वस्व यानी सब कुछ जो है वो नहीं खो सकते हैं। कालिदास ने कहा है कि सब कुछ, सब पुराने अच्छे नहीं होते और सब नए खराब भी नहीं होते। लेखक का मानना है कि मैं सब कुछ पुरानों की बात करके कि सब कुछ पुराना ही सब खास है, ये नहीं लेकर चल सकता। जिस तरीके से मरे हुए बच्चे को बंदरिया अपने सीने से लगाए हुए घूमती है और वो एक आदर्श नहीं बन सकता, तो इसलिए वो जानते हैं कि सब कुछ पुराना अच्छा भी नहीं है और सब कुछ नया जो है वो खराब भी नहीं है। दोनों ही मानसिकता को लेकर लेखक चल रहे हैं। भले लोग दोनों की जांच कर लेते हैं, जो हितकर होता है यानी फायदेमंद होता है उसे ग्रहण कर लेते हैं। यानी बहुत सारे लोग जो है दोनों ही पॉइंट ऑफ व्यूज को लेकर चलते हैं और जो बेस्ट होता है वो ग्रहण कर लेते हैं।
और जो मूढ़ लोग होते हैं, मूढ़ यानी मूर्ख लोग होते हैं, वो दूसरों के इशारे पर भटकते रहते हैं। सो हमें परीक्षा करके हितकर बात सोच लेनी होगी और अगर हमारे पूर्व संचित भंडार में वह हितकर वस्तु निकल आए तो इससे बढ़कर और क्या हो सकता है। कहने का अर्थ है, अगर आप में इतनी बुद्धि है कि आप दोनों ही पर्सपेक्टिव को लेकर बैठ सकते हैं और सोच सकते हैं कि क्या बेस्ट है, पुराना या नया, या पहले का या आज का, या इन दोनों में ही कौन सा आस्पेक्ट जो है बेहतर रहेगा। अगर आप दूसरों के सहारे हैं तो आप उनसे सिर्फ सलाहें लेते रह जाएंगे और भटकते रह जाएंगे, लेकिन अपनी क्षमता को इतना बढ़ाइए कि आप जान सके कि क्या आपके लिए बेहतर है और उसमें आपके लिए जो हितकर हो उसको अपनाएं। जातियां इस देश में अनेक आई हैं, हम सभी जानते हैं देश जो है उसमें कई जातियां हैं, लड़ती झगड़ती भी रही हैं, फिर प्रेम पूर्वक बस भी गई हैं। सभ्यता की नाना सीढ़ियों, नाना यानी कई सीढ़ियों पर खड़ी और नाना और मुख करके चलने वाली इन जातियों के लिए एक सामान्य धर्म खोज निकालना कोई सहज बात नहीं थी। हम सभी जानते हैं भारत जो है इसमें अनेक धर्म हैं, अनेक जातियां हैं, अनेक संस्कृतियां हैं और इन्हीं सब को एक साथ लेते हुए भारत चल रहा है, जो कि बहुत आसान बात नहीं है। इनमें कई बार मतभेद भी होते हैं, लेकिन साथ फिर एक रास्ता निकाला जाता है और फिर चला जाता है और साथ एकता बनाए भारत चल रहा है। भारतवर्ष के ऋषियों ने अनेक प्रकार से इस समस्या को सुलझाने की कोशिश की थी, पर एक बात उन्होंने लक्ष्य की थी, यानी टारगेट की थी कि समस्त वर्णों और समस्त जातियों का एक सामान्य आदर्श भी है। भारत में कई वर्ण और जातियां हैं और सबके अपने अपने अलग अलग थॉट प्रोसेस हैं, तौर तरीके हैं, लेकिन इन सभी जातियों का एक सामान्य आदर्श भी है। सामान्य यानी कॉमन आदर्श भी है, वह है अपने ही बंधनों से अपने को बांधना। मनुष्य पशु से किस बात में भिन्न है? मनुष्य जो है पशु से किस तरीके से अलग है? आहार, निद्रा आदि। पशु सुलभ स्वभाव उसके ठीक वैसे ही है। आप एक पशु के समान व्यवहार नहीं कर सकते, ना निद्रा ले सकते हैं और ना ही आहार ले सकते हैं। और यही बातें जो है एक पशु में और इंसान में फर्क करता है, जैसे अन्य प्राणियों के, लेकिन वह फिर भी पशु से भिन्न है। उसमें संयम है, दूसरों के सुख दुख के प्रति संवेदना है, श्रद्धा है, तप है, त्याग है। यह मनुष्य के स्वयं के उद्भावित यानी सामने लाए बंधन है। इसलिए मनुष्य जो है झगड़े टंटे को अपना आदर्श नहीं मानता। गुस्से में आकर चढ़ दौड़ने वाले अविवेकी, अविवेकी यानी जो समझदार ना हो उसको बुरा समझता है, एवं वचन, मन एवं शरीर से किए गए असत्याचरण को गलत आचरण मानता है। कहने का अर्थ है जो साधारण व्यवहार हो, जिसमें आप नॉर्मल बिहेव कर रहे हो, अच्छे विचार हो, एक नॉर्मल और बेसिक एटिकेट्स हो, वही इंसान आपको दिखाता है। और बाकी तो जानवर कुछ भी करता है क्योंकि उसमें बुद्धि नहीं है, और यही चीज हमें, हम में और पशु में फर्क करता है।
ये किसी भी जाति या वर्ण या समुदाय का धर्म नहीं है, ये मनुष्य मात्र का धर्म है। और लेखक बता रहा है कि तमाम जातियां हैं इस देश में, तमाम वर्ण हैं, जातियां हैं, धर्म है और संस्कृति है, लेकिन मनुष्य का एक ही धर्म है, इंसानियत। इंसानियत जिसमें एक बेसिक एटिकेट्स आते हैं कि इंसान का किस तरीके से मधुरवाणी होनी चाहिए, एक बेसिक व्यवहार होना चाहिए दूसरों से मिलने, बोलने, बतलाने और अपने आप को पेश करने का, शिक्षित होना। महाभारत में इसीलिए निर्वैर भाव, सत्य और अक्रोध को सब वर्णों का सामान्य धर्म कहा है। तो जाति, धर्म, वर्ण जो है सब कुछ है अलग-अलग, लेकिन एक कॉमन जो कॉमन बेसिक जो विशेषता होती है कि इंसानियत की, वही सबके लिए एक जैसा है। गौतम ने ठीक ही कहा था, गौतम बुद्ध की बात हो रही है, उन्होंने ठीक ही कहा था कि मनुष्यता की मनुष्यता यही है कि वह सबके दुख सुख को सहानुभूति के साथ देखता है। गौतम बुद्ध का मानना है कि जो मनुष्य है उसकी मनुष्यता तभी मानी जा सकती है कि आप बहुत अच्छे इंसान हो, आप में मानवता है, आप मनुष्य अच्छे इंसान हो, तभी है जब आप दूसरों के दुख में दुखी हो और दूसरों के सुख में सुखी हो और उससे सहानुभूति दिखाएं। यह आत्मनिर्मित बंधन ही मनुष्य को मनुष्य बनाता है। आत्मनिर्मित यानी आप अपने सेल्फ कंट्रोल से ही अपने आप को इस तरीके का ट्रेन कर सकते हो कि आप दूसरों के दुख से दुखी हो और दूसरों के सुख में सुखी हो। अदरवाइज बहुत सारे लोग हैं दूसरों का दुख देखते हैं तो वो खुश होते हैं कि अरे इसके साथ तो ऐसा हुआ, और वो सुखी होते हैं तो उनको दुख होता है कि अरे यार इसके साथ ऐसा कैसे अच्छा हो गया। तो ये हर इंसान को अपने आप को ट्रेन करना पड़ता है कि ऐसा नहीं, ये गलत व्यवहार है, हमें दूसरों का दुख देखकर दुखी और दूसरों का सुख देखकर सुखी होना चाहिए। और ये आत्मनिर्मित बंधन ही जो है मनुष्य को मनुष्य बनाता है। अहिंसा, जहां मार काटना हो, सत्य और अक्रोध मूलक, जहां क्रोध ना हो, धर्म का मूल उत्स यही है। यानी इंसानियत और धर्म जो है तभी बना रह सकता है जब आप अहिंसा का पालन कर रहे हो, सत्य का पालन कर रहे हो और क्रोध ना करें उसका पालन कर रहे हो। मुझे आश्चर्य होता है कि अनजाने में भी हमारी भाषा में यह भाव कैसे रह गया है, लेकिन मुझे नाखून के बढ़ने पर आश्चर्य हुआ था। अज्ञान सर्वत्र आदमी को पछाड़ता है। अज्ञान यानी कि जहां आपको ज्ञान नहीं होता वहीं कोई भी आदमी हो, जहां आपके पास ज्ञान ना हो किसी भी क्षेत्र में, वहीं आदमी जो है पछड़ जाता है, वो पीछे रह जाता है। और आदमी है कि सदा उससे लोहा लेने को कमर कसे है, यानी हमेशा तैयार रहता है। मनुष्य को सुख कैसे मिलेगा? बड़े-बड़े नेता कहते हैं वस्तुओं की कमी है और मशीन बैठाओ और उत्पादन बढ़ाओ और धन की वृद्धि करो और बाह्य उपकरणों की ताकत बढ़ाओ। एक बूढ़ा था, उसने कहा था बाहर नहीं भीतर की ओर देखो।
यानी गवर्नमेंट जो है कहती है इंसान तभी सुखी रह सकता है, देश हमारा तभी सुखी होगा जब ज़्यादा से ज़्यादा उद्योग लगेंगे, मशीनें बैठाई जाएँगी, लोगों को काम मिलेगा, ज़्यादा से ज़्यादा धन कमा पाएँगे लोग। लेकिन एक बूढ़ा आदमी वो कहता है बाहर से नहीं, अंदर से कोशिश करो। अंदर का मतलब कहने का है इंसान को अपने ऊपर आंतरिक रूप से मेहनत करनी होगी, वो तब सुखी होगा। कैसे? हिंसा को मन से दूर करना, मिथ्या को हटाओ, क्रोध द्वेष को दूर करो, लोक के लिए कष्ट सहो, आराम की बात मत सोचो, प्रेम की बात सोचो, आत्मतोषण की बात सोचो, या आपको आत्मसंतुष्टि हो, काम करने की बात सोचो। ये सारी जब बातें होती है तो इंसान सुखी ऑटोमेटिकली हो जाता है। उसने कहा प्रेम ही बड़ी चीज है क्योंकि वह हमारे भीतर है। उच्छृंखलता जो है पशु की प्रवृत्ति है। स्व का बंधन मनुष्य का स्वभाव है। स्व का बंधन यानी स्वयं को खुद से बांधना जो है वही इंसान को इंसान बनाता है। बूढ़े की बात अच्छी लगी या नहीं पता नहीं, उसे गोली मार दी गई। आदमी के नाखून बढ़ने की प्रवृत्ति ही हावी हुई। लेखक कहते हैं कि वो बूढ़ा आदमी एक बड़ी बात कह गया, लोगों को बात पसंद नहीं आई और ना ही समझ में आई, लेकिन लोगों के नाखून बढ़ने की प्रवृत्ति हावी हो गई। यानी नाखून बढ़ने की प्रवृत्ति हावी होने का मतलब पशुता हावी हो गई, यानी लोगों ने अपने अंदर का इंसान मार दिया और उसके नाखून बढ़ते गए और उसमें पशुता बढ़ती चली गई। मैं हैरान होकर सोचता हूँ कि बूढ़े ने कितनी गहराई में बैठकर मनुष्य की वास्तविक चरितार्थता का पता लगाया था। यानी बूढ़े ने अपना पूरा जीवन बिताया है, उसका अनुभव बोलता था कि मनुष्यता तभी बरकरार रह सकती है जब आप अपने अंदर पे यानी अपने आंतरिक प्रवृत्तियों पर काम करेंगे, तभी इंसानियत बनी रह सकती है और नाखून बढ़ने की प्रवृत्ति जो हमें पशुता को दिखाती है वो खत्म हो सकती है। लेकिन लोगों ने उसी को अपने ऊपर हावी कर लिया। ऐसा कोई दिन आ सकता है जबकि मनुष्य के नाखूनों का बढ़ना बंद हो जाएगा? प्राणी शास्त्रियों का ऐसा, अब नाखून यहाँ पर बढ़ना बंद होने का मतलब ये है कि लेखक कहना चाहते हैं इनडायरेक्ट वे में कि इंसान की पशुता खत्म हो जाए। नाखून तो बढ़ेंगे, ऑब्वियसली बढ़ेंगे। प्राणी शास्त्रियों का ऐसा अनुमान है कि मनुष्य का अनावश्यक यानी बिना फालतू के जो अंग है उसी प्रकार झड़ जाएगा जिस प्रकार उसकी पूंछ झड़ गई है। उस दिन अब लेखक जो है कह रहे हैं कि मनुष्य होने की दो निशानी, एक तो आपके बड़े बड़े नाखून यानी पंजे, दूसरा आपके पीछे पूंछ। समय के चलते इंसान की पूंछ तो खत्म हो गई, लेकिन नाखून बढ़ रहे हैं अभी भी, वो भी खत्म हो जाएँगे एक दिन, लेकिन जो पशुता दिख रही है व्यवहार में वो नहीं खत्म होगी ऐसे। उस दिन मनुष्य की पशुता भी लुप्त हो जाएगी, शायद उस दिन वह मरणाशास्त्रों का प्रयोग भी बंद कर देगा।
तब तक इस बात से छोटे बच्चों को परिचित करा देना वांछनीय जान पड़ता है कि नाखून का बढ़ना मनुष्य के भीतर की पशुता की निशानी है और उसे नहीं बढ़ने देना मनुष्य की अपनी इच्छा है, अपना आदर्श है। बृहत्तर जीवन में अस्त्र शस्त्रों को बढ़ने देना मनुष्य की पशुता की निशानी है। अब लेखक यहीं पर बता रहे हैं कि बच्चों को अब यही समझाना पड़ेगा कि नाखून जो है बढ़ने का मतलब होता है कि ये पशुता की निशानी है और यही माना जाता था, लेकिन लोगों ने इस बात को खारिज करके अपनी पशुता को बरकरार रखा है और तौर तरीकों को अपनाकर। और बृहत्तर जीवन में अस्त्र शस्त्रों को बढ़ने देना मनुष्य की पशुता की निशानी है और उसकी बाढ़ को रोकना मनुष्यत्व का तकाजा है। मनुष्य में जो घृणा है, जो अनायास बिना सिखाया जाती है, अब घृणा कब पनपेगी? जब आपका स्व का नियंत्रण नहीं होगा, यानी आप अपने आप को ये ट्रेन नहीं करेंगे कि हमें किसी से घृणित नहीं होना है। आप दूसरों को देखकर परेशान ना हो, उसके जीवन को देखकर परेशान ना हो, आप अपने जीवन को संवारने के लिए और अधिक मेहनत करें। तो ये सब पशुता है। इंसान इंसान तभी बन सकता है, उसमें मनुष्यता तभी बरकरार रह सकती है जब वो स्व का नियंत्रण, स्व पर नियंत्रण करना सीखे, स्व यानी कि स्वयं पर नियंत्रण बनाए रखना सीखे, स्व का बंधन करना सीखे। जो अनायास बिना सिखाए आ जाती है वह पशुत्व की द्योतक है और अपने को संयत रखना, संयत यानी संयम में रखना, दूसरे के मनोभावों का आदर करना मनुष्य का स्वधर्म है। बच्चे ये जाने तो अच्छा हो कि अभ्यास और तप से प्राप्त वस्तुएं मनुष्य की महिमा को सूचित करती हैं। बच्चों को ये बता देना या वो जान जाएं या समझ जाएं कि मनुष्य जब कुछ अपने तप से यानी मेहनत से और अभ्यास से, लगातार मेहनत से अभ्यास से जब कुछ पाता है तो वही उसकी महिमा को यानी उसकी इंसानियत को और उसके इंसान के होने की परिचय को देता है। सफलता और चरितार्थता में अंतर है। मनुष्य मरणाशास्त्रों के संचयन से, बाह्य उपकरणों के बाहुल्य से, बाहुल्य से यानी अधिकता से उस वस्तु को भी पा सकता है जिसे उसने बड़े आडंबर के साथ यानी बाहरी दिखावे के साथ, छल कपट के साथ सफलता का नाम दे रखा है। परंतु मनुष्य की चरितार्थता प्रेम में है, मैत्री में है, त्याग में है, अपने को सबके मंगल यानी कि सबका अच्छा सोचने में ही मनुष्य की चरितार्थता है। इसी के लिए निःशेष भाव से दे देने में है। कहने का अर्थ है ओवरऑल अगर बात की जाए तो लेखक ये कहना चाहते हैं कि इंसान इंसान तभी तक है जब मैं, जब वो स्वयं पर नियंत्रण करना सीखे और कंट्रोल आप, आप अपने स्व पर कंट्रोल करना सीखते हैं, नियंत्रित रखते हैं स्वयं को और अच्छे राह पर चलते हैं और अच्छे कर्म करते हैं, अपने लिए मेहनत करते हैं, दूसरों के दुख में दुखी और दूसरों के सुख में सुखी होते हैं, तो ये आपके मनुष्य होने की निशानी है। लेकिन इस तरीके से नाखूनों को काट कर अपने आप को मनुष्य होना बताना और ये इसकी वाहवाही बटोरना जो है ये गलत है। जब आप के अंदर के जो व्यवहार है, जो आपकी विशेषताएं हैं, वो मनुष्यता की नहीं है बल्कि पशुता की हो। नाखूनों का बढ़ना मनुष्य की उस अंध सहजात वृत्ति का परिणाम है। नाखून जो है वो बढ़ते हैं और वो किसकी निशानी है? अंधे सहजात वृत्ति की। यानी ये सहजात वृत्ति है जो जन्म के साथ चलती है, जो अंधेपन में चलती है, जो देखने में नहीं आती है, पता नहीं लगती, लेकिन ये चलती है, जो उसके जीवन में सफलता ले आना चाहती है। उसको काट देना उस स्वनिर्धारित आत्मबंधन का फल है जो उसे चरितार्थता की ओर ले जाता है। जब आप उस नाखून को काटते हैं तो आप परिचय देते हैं कि आप स्व के बंधन में हैं और ये आपकी इंसानियत को दिखाता है। नाखून बढ़ते हैं तो बढ़े, मनुष्य उन्हें बढ़ने नहीं देगा। और अगर आप मनुष्य हो, असलियत में स्व के बंधन में चलते हो, अपने आप को बांध के रखते हैं, तो नाखून जितना मर्जी बढ़े आप उन्हें काटते रहेंगे। यानी आप में जितनी मर्जी पशुता आपको आ, आपको फोर्स कर रही हो कि आप पशुता की राह पर चले, अगर आप इंसानियत की राह को जानते हैं तो आप उसे बरकरार रखने में सक्षम रहेंगे।